हाय दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं paneer ka paratha. तो चलिए शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैं दो कप गेहूँ का आटा ली हूँ, स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच घी डाली हूँ। और अब हम इसे अच्छे से आटे में मिक्स करेंगे ताकि नमक और घी अच्छे से आटे में मिल जाए। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका हम डो लगाएँगे। और ध्यान रहे, इसका ना तो सख्त डो लगाना है, ना ज़्यादा गीला। तो इसमें ऐसा डो लगाना है, इसमें लोच होना चाहिए। तो जैसे हम रोटी के लिए थोड़ा नरम आटा लगाते हैं, उसी तरह से लगाना है। तो इसे हम अच्छे से मसल मसल के डो लगा लिए हैं और अब हम इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। तो जब तक आटा सेट हो रहा है, तब तक हम इसका स्टफिंग बना लेते हैं। तो ये मैं घर का बना हुआ पनीर ली हूँ, आप मार्केट का भी ले सकते हैं। तो इसे मैं ग्रेट कर ली हूँ और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो ये मैं धनिया की पत्ती ली थी, इसे डाल रही हूँ। और एक से दो हरी मिर्च मिर्च अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर लिए हैं, आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच चाट मसाला। तो ये मैं सब छोटे चम्मच से नापी हूँ, आधा चम्मच, बड़े चम्मच से नहीं। और स्वाद अनुसार नमक इसे मैं डालकर अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर ली हूँ और इसका मैं छोटा सा बॉल बनाऊँगी। तो इसके बॉल्स बना लेने से स्टफिंग भरने में आसानी हो जाती है, इधर उधर बिखरते नहीं हैं। तो इसी तरह से मैं बॉल्स बना ली हूँ। तो ये देखिए आटा भी अच्छे से सेट हो गया है। तो एक बार हम इसे अच्छे से मसल लेते हैं। और अब हम इसकी एक लोई तोड़े हैं। तो जितना बड़ा आप बॉल लिए हैं उससे ज़रा सा बड़ा लीजिए या तो फिर उतना बड़ा ही आटा लीजिए। तो उसकी मैं लोई बनाकर इसे मैं कटोरी का शेप दे रही हूँ। कटोरी की तरह बनाकर इसमें हम बॉल्स को रखेंगे और ऊपर से अच्छे से इसे अंदर से दबाते हुए स्टफिंग को अंदर दबाएंगे, आटे को ऊपर की तरफ रोल करते हुए जो एक्स्ट्रा आटा निकलेगा उसे हम निकाल देंगे, उसमें रहने नहीं देंगे, नहीं तो paratha फूलता नहीं है। तो अब हम इसे हाथों से प्रेस करके और इसमें सूखा आटा लगाकर अच्छे से इसे हम बेल लेंगे हल्के हाथों से। तो अगर इस तरह से बनाएंगे तो आपका paratha बिल्कुल नहीं फटेगा। तो ये देखिए हम कितने आसानी से इसे हम बेल ले रहे हैं, ये बिल्कुल नहीं फट रहा है। तो जैसे रोटी हम बनाते हैं उसी तरह से बनता है। तो थोड़ी सी मोटी रहेगी रोटी से। तो ये देखिए इसे हम बना लिए हैं। इसी तरह से हम दूसरा भी बना लेते हैं। तो कुछ लोगों की शिकायत रहती है कि पनीर के पराठे फट जाते हैं बेलते समय। तो अगर पनीर सूखा रहेगा, घर का पनीर अगर बनाते हैं तो उसमें पानी नहीं रहता, लेकिन मार्केट का रहता है तो उसे अच्छे से निचोड़ कर फ्रिज में रख दें, उसके बाद बनाएं तो पराठे नहीं फटेंगे। तो इससे पराठे बहुत ही अच्छे और नरम बनते हैं।
और फटते नहीं हैं। तो ये देखिए हाँ, इसी तरह से हम दूसरा भी बना लिए हैं और ये फटा नहीं है। और इसी तरह से हम सारा बनाए थे, एक भी नहीं फटा था। तो तवा में रख दी हूँ, तवा अच्छे से गर्म हो गया है। तो इसमें मैं पहले थोड़ा सा घी लगा रही हूँ ताकि रोटियाँ डालते समय चिपके नहीं। हमेशा नहीं डालेंगे, बस पहली बार जब हम रोटी डालेंगे तो उसमें मैं घी लगा रही हूँ। तो ये देखिए अब हम इसे एक तरफ से सेंक लिए हैं घी लगाकर। तो ये देखिए एक तरफ से ये सिक गया है। तो अब हम इसे पलट देते हैं और ये तुरंत ही फूल जाता है, एकदम रोटी की तरह फूलता है ये, लगता नहीं कि ये हम paratha बना रहे हैं। तो अगर इस तरह से बनाएंगे तो आपका paratha बिल्कुल परफेक्ट बनेगा, फटेगा नहीं। आटा नरम होना चाहिए, बहुत ज़्यादा नरम या कड़ा नहीं होना चाहिए। पनीर के स्टफिंग को बॉल्स में बना लें पहले, तब हम स्टफिंग भरें, तब इधर उधर नहीं फैलते हैं और एकदम परफेक्ट paratha बनता है, फटता नहीं है। तो इसी तरह से हम दूसरा paratha भी सेंक लिए हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा हमारा paneer ka paratha बना है, एकदम नरम सॉफ्ट मुलायम। तो ये पनीर का नरम नरम paratha बनके तैयार है। तो इसे आप खीर या सेवई चटनी किसी के साथ भी सर्व करें, यह बहुत ही टेस्टी लगता है। तो कैसी लगी recipe कमेंट में बताएं। अगर पसंद आया हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।